आप लोगों ने पिछली क्लास में स्टार्ट कर दिया तो कि सेप्टेमबर के करेंट अफेर्स की आज आपका सेकिंड क्लास है कि सेप्टेमबर करेंट अफेर्स की आज आपके सेकिंड क्लास है एक बार पिछली क्लास के कुश्चन देख लेते हैं कितना याद है को सुझाल नाम आफेर्स की गासर बताइए रिसेंटलि वेर्स तॉल अत्राज इस्टेमा के अफेर्स क्लास में तो एक अ कि आपके क्लास कर से ओको आफेर्स न आत्रा इस सेफ पिछली क्लास में नक्या क्या है था ओक मैं फ्ष्ट व gars किह है औरा है तो अजिसकात बिल्गुल करेक्ट आंसर किया तो आई थिंक कुशन नंबर नाइन 11 तक डिसकस कर लिया था लास्ट कुशन हम लोगों 11 डिसकस किया था वो इस बिनर ऑफ 2023 टाटा इस्टील चैस इंडिया विमेंस रैपिड टूर्णामेंट ठीक है तो यह लास्ट कुशन डिसकस किया था इसका करेक्ट आंसर था आपका द तो यहां तक तो ठीक है फिराज के कोश्चन स्टार्ट करते हैं कोश्चन नंबर 12 से इसरो है सक्सेस्पुली लॉंच दा आधिस्ते एलवन मिशन प्रॉंध सतीज धवन स्पेस सेंटर इस श्री हरी कोटा ठीक है तो यह भी ध्यान रिखेंगे यह जो आपका रॉकेट हो रहे हैं कि कहां से हो रहे हैं सतीज धवन स्पेस सेंटर कहां पर है श्री हरी कोटा में तो विच आधित्ते एलवन को लॉंच दरने के लिए कौन सा लॉंच वेकल यूज किया गया था पीसल्वी सी 57 सी 56 या फिर जी एसल्वी एमके 1 एमके 2 बताइए सब्स्यों नंबर 12 वेल्प परेक्टमस झाल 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 कीकी सूर क्रेक्ट अंसर थे आपका क्ट प्यक्रेक्ट डॉंच को लांज करता लोगों तो ध्यान तब GSLV नहीं PSLV था लेकिन PSLV में कौन सा C57 किसी दिन मैं सारे launch वीकल्स के बारे में आपको डिसकस करा दूँगा पहले भी कई वार हम इसको डिसकस कर चुके आने वाली classes में एक बर फिट से में एक पूरा इस्रो वाला चार्ट लाके कि कौन-कौन से launch विकल से भी यूज़ करता है उसके बारे में आपको एक बात बता दूँगा जो सबसे हैवी अभी तक वो आपका GSLV वह पर पास चीकिए उससे कम हैवी होता तो यह सब डिपेंड करता है कि कितना उन्हें बेट ली जाना है और कितनी दूर तक उन्हें बेट ले जाना है उसके अकॉर्डिंगल लॉंच भी कल डिसाइड क्या जाता है ठीक है तो आदित्य आलवन मिशन हम लोग पहले पी डिसकस कर तुके हैं यह संको इस सड़ी करेग और यह एलवन पॉइंट पहले जब मैंने आपको आदित्य सोलर मिशन पढ़ाया था आगस्वाले करेंट में आपको मिल जाएगा वहाँ पर मैंने एक्स्प्लेंट कर रखा है कि यह लग्रांज पॉइंट्स क्या होते हैं इसमें करीब पर यह अप्रॉक्सिमेटली 1.25 द सब करना है सन में कोरोना स्टडी करना है इसके इसके बीचेशन से उन्हें कह देते हैं तो संग का विएवियर उससे रेडीएशन जो निकलती है उन सब को सब्सक्राइभ तो यह मैने आपका एक मैप अपलोड कर दिया है इसमें सारी संस्की लियर दिखाएगी है जैसे तो sun की सबसे outermost layer कौन सी है वो है यह आपका कोरोना यह outermost layer है उसके अंदर अगर आप देखोगे तो chromo span मिलेगी और उसके नीचे आपको मिलेगी photo span तो यह सब outer layers में count होती है इसके अंदर अगर जाओगे inner layers में देखोगे तो आपको एक convection zone मिलेगा फिर आपको radiative zone मिलेगा फिर उसके अंदर अगर आप जाओगी तो sun का core मिलेगा ठीक है तो जैसे earth में core होता है सबसे internal उसी तरह से sun कभी सबसे internal part क्या है core और सबसे outer most जो layer है sun कि वो क्या है यहां पर इतना space खाली है उसको कहते है यह जो छोटे छोटे आप दब्दे देख रहे हो इन्हें कहते sun इसपोर्स यहां पर आर्थ की मतलब यहां पर कुछ एक्स्ट्रा ही आपको magnetic radiation देखने को मिलती है तो उसकी वजह से यहां पर dark spot पढ़ जाते हैं उसको क देख और यह प्रॉमिनेंस क्या होता है यह जो संग की आपकी लेर्स संच जो निकलने वाली लेर्स अतलब जो आपका हीट निकल रहे है वह कभी-कभी इस तरह से आर्क बना लीति उस आर्क को कहते हैं प्रॉमिनेंस तो यह कुछ बेसिक लिएर्स है इसमें जादर डिटे यहां दो दो तरह के बन सकते हैं कि इनर्मोस लियर और आउटर्मोस लियर आपसान इस पूर होगा ठीक है सकते इसको बेसिक बात ध्यान रखेएगा नेक्स आते हैं कुश्चन नमबर थर्टी एड विच आप फॉलिंग प्लेसे अ प्रोफेशनल फुट्बॉल इवेंट क्लाइमेट फुट्बॉल कप 2023 इस टेकिंग प्लेस प्लेस फॉर्स तैंग गोवा कोची लद्दा कुलकात क्लाइमेट फुट्बॉल कप 2023 कहां पर होने दो प्रोफेशनल प्रहिनें जा रहा है कहां पर वाप वाप फुची लद्दा कुलकात क्लाइमट के यि पेजा है हाँ जी करेक्ट आंसर इस देओ ठीक है यह कहां पर होने जा रहा आपका लग्दाग में फुट्बॉल लग्दाग एम्स तु स्कॉर इस कार्बन यूट्रल मतलब यह जो क्लाइमेट फुट्बॉल कब है तो इसका क्लाइमेट से कहले रिलेशन है यह एक्शुल में लोग देखने आएंगे जब लोग देखने आएंगे तो उनको क्लाइमेट से रिलेटेड अवेर किया जाए ठीक है इसके लिए यह आपका गेम कराया जाए ठीक है इसके अलावा इससे और कोई कोश्चन आपका नहीं बनेगा नेक्स कोश्चन नमबर 14 कि विच वर्ड हैं सजेस्टेड वाइं यूएं बाइवर्सिटी तो बी यूज वैनेवर देखे फ्लोरा एंड पॉना इन और तो हाइलाइट इंपॉर्टेंस ओ पंजाई तेको जब भी कंजर्वेशन की बात आती है प्रोटेक्शन करने की बात आती है जैसे हमने बना र और इससे आती है लेकिन फंगस भी एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट है हमारे उसको प्रोटेक्ट करने की नहीं करते हैं तो फंगस को भी हाइलाइट करा जा रहा है लिए यून पायो डायवर्सिटी ने कहा है कि जब आप फ्लोरा एंड पॉना वर्ड यूज करें तो उसक कौन सा वर्ड बता है पंगस पंगा फ्लोरस पंगी पता यह है तो लग्दाक में पिंकी जी अब पहली बार होने जा रही है तो प्लोरा पॉना इसी तरह से पंगाई को इंपॉर्टेंस देने के लिए कौन सा वर्ड बोला है कि देखो एक तुक्का यह लगा सकते हो फ्लोरा पॉना दोनों में क्या रहा है लास में ए आ रहा है तो राइमिंग देने के लिए हो सकता कुई ऐसा वर्ड जोड़ा हो जिसके लास में ए आ रहा हू ठीक है तो कौन सा लग रहा है सर इस साफ से इस लॉजिक से अगर आप दे कि ये और करेक्ट आंसर इस फंगा ठीक है तुक्का सही बाढ़ गया सर्थ फ्लोरा पोना एंड फंगा तो UN Biodiversity में का भैया फ्लोरा यूज करो पोना यूज करो तो साथ ही साथ एक वर्ड यूज करो फंगा ठीक है इस टाइम पर फंगाई तो बी रिकागनाइज इंड प्लांट इन लीगल कंजर्वेशन प्रेंगवा ठीक है पंगाई की इतनी इंपॉर्टेंस है क्योंकि कि अगर फंगाई दुनिया से बिटा दिया जाए तो अर्स पे कोई भी लाइफ नहीं बचेगी ठीक है तो यह आपका फंगाई है अगर फंगाई चला जाएगा तो सरा आप मतलब प्राइव मश्रूम में खापा होगे मश्र ऐन ज्याती काफी कापी यूज होता है लोगलन por् epicotta काश स्थे ने बहुत होता तो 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 दो है मिएज दूरता फंगाई तो जरूर है जरूरी है dershehe यह यूदद्रा उर्गएनिजिए माइक्रज़नीजम क्या होते हैं दो दो थ्रह के माइक्र और गैनिज्म है एंड यूकरियोटेग यह यूकरियोटिक वो होते हैं जिनकी सेल में नुलियस होता है जिनमें नुलियस नहीं होता है वो च्छाइं प्रोकरियोटेग बाकिशे किंडम्स हैं लाइब के छै ऐसे आपको मतलब classification है जिनमें life exist करते हैं एक हो गया आपका फंगाई एक हो गया फंगाई एक हो गया फ्रोटिस्टा तो एक हो गया यू बैक्टिरिया एक हो गया आर्के बैक्टिरिया ठीक है तो 6 kingdom life में से एक kingdom of life आपका फंगाई है तो उसे भी प्रोटेक्ट करना ज़रूरी है यह आपका कहना है युनाइटी नेशन बायोडाइवर्सिटी ठीक है सर्थ तो मेरे खाल से काफी डिस्कॉस्चन कर लिया आपको यह याद दिलाने के लिए कि आपका पंगा वर्ड इस रिलेटेड विफ सूरा एंड पॉना जहर भी होता है जहर भी बनता है इससे हैं जी सर्थ क्लियर है की नहीं है क्लियर है तो गिब में तौंसा हां जी सर्थ यहां तब कोई डाउट तो नहीं है तो फिर आगे बढ़ते हैं कोशन नमबर 15 विच अब फॉलंग कंट्रीज आदा वोस्स अब एशिया कप 2023 हाविंग सिक्स पार्टिसिपेंट्स इन ओर श्री लंका इन पाकिसान इंडिया एंड बांगलादेश नेपाल एंड बांगलादेश पाकिस्तान इन अब्दानेस अब्दानेस अब एशिया सब्सक्राइब 23 हो भी गया है बताइए जरा मतलब सिंपल कोशन है यह तो सा थोड़ा बहुत भी स्पोर्ट से रिलेटर अगर आप यूज रखते होगे तो बहुत स्मूथली इसका आंसर तेसा है ना तो जिनका आभी तक खाता नहीं खुला जिनसे एक भी सवाल सही नहीं हुआ है तो इसको अटेम्ट करके दिल की खुशी राप्त कर सकते हैं बताइए सब्सक्राइब करेक्ट आंसर इस पेलंका एंड पाकिस्टान ठीक है तो एशिया कप अभी जो हुआ था 2023 श्री लंका इंड पाकिस्तान ने इसको बोस्ट किया था और हर दो साल में एशिया का और्गनाइज कराया जाता है कौन और्गनाइज कराता है इसरा आपका इंटरनेशन क्रिकेट अच्या अच्या लोग दाल लास्की दो एकदाम अगर हम देखें यूडीसी वाला देख लो या लडीसी वाला देख लो एक चीज़ करने में आ रही है कि आपका क्रिकेट से भी रिलेंटेड सवाल पना रहा है आपका कमीशन ठीक है एपीएस इस भी आपका बोर्ड है वो ज्यान से पढ़िएगा तो जैसे एश्या कप एक क्रिकेट का टूर्णामेंट था हर दो साल में यह और्विनाइज होता है ठीक है तो इसमें सवाल यह भी सीधा बनता है कि एश्या कप 2023 किस ने जीता था तो यह जीता था सरा आपका टीम इंडिया ने यह आपका क्रिकेट 2.0 is scheme to attract corporate funds for maintaining monuments बताइए से विच मिनिस्ट्री अन्वीलड अडॉप्टर हेरिटेस 2.0 scheme to attract corporate funds for maintaining monuments देखो इसते पहले भी एक scheme लाई जा चुके अडॉप्टर हेरिटेज उसी का यह अप्ग्रेडिड वर्जन है नया वर्जन है अडॉप्टर हेरिटेज 2.0 ठीक है तो यह परपस यह है कि जो corporate funds है जो corporate social responsibility एक जो सरकार पैसा लेती है in the name of charity मतलब सरकार नहीं लेती है companies को कहती है कि charity के नाम पर आपको अपने profit का minimum वानलोग फिक्स कर दिया 2% वो charity में खर्च करना ही करना है ठीक है तो वो tax में दी निदा देना है वो charity में खर्च करना है तो उस पैसे को कहते है corporate social responsibility तो उस fund को utilize करते हुए monuments को maintain कराने के लिए सरकार बोल रही है आपका ये corporate से ठीक है तो उसके लिए उसने एक scheme निकाली वहां की facilities improve कर सकते हो तो वहां पर आप अपना पैसा खर्च कर सकते हो तो यह scheme सर जो है कौन सी ministry ने लॉंच के हुए जैसे archaeological survey of India को पैसा खर्चा करना पड़ता है आपका जो monuments हैं उन्हें maintain करने के लिए तो archaeological survey of India सर कोई private company तो है यह भी सरकारी संस्था है तो यानि ASI की तुरू पैसा कौन खर्च कर रहा है सरकार खर्च कर रही है तो सरकार ने का पैसा ना सच करके यह काम किसको दे देते हैं तो पैसा CSR में इधर उदर खर्च करते थे तो वह पैसा अपना monuments पर खर्च कर सकते हैं वह monuments को अपना maintain कर सकते हैं वह अपना monuments को क्या कहते हैं वहाँ पर आपका नल बगयरा लगा सकते हैं यह वहाँ पर एच्छे शौचाले बना सकते हैं अलग-अलग facilities प्रोवाइट कर सकते हैं ताकि उससे टूरिजम को भी promotion मिले चीक है 2017 में भी इसी तरह की scheme launch की रही थी उसी का एक revamped burden है यह आपका adopter heritage 2.0 चीक है तो इसकी लिए प्रॉपर प्रोसियर से एक website बनाई है website पर जाके आप देख सकते हैं कि कि किस monument में क्या facility इंप्रूब करने के जरूवत है तो उसके accordingly जो corporate से वह काम कर सकते हैं तो इसमें इतना ही तो बस जहां तकना कल्चर मिनिस्ट्री का यह project है next question पर आते है question number seven Prime Minister Narendra Modi visited from six to seven September to attend ASEAN India and East Asia Summit अभी देखो पिछले current affairs में मैंने आपको पिछले मैंने बताया था कि ASEAN India Summit हुई थी ठीक है जी ट्वेंटी से जस्ट पहले आठ और नौ सितंबर को G20 समिट थी छे और साथ सितंबर को प्रधान मंत्री गए ते आशयान इंडिया समिट और East Asia Summit को अटेंड करते हैं ठीक है तो यह दोनों समिट कहां पर होई थी आशयान इंडिया तो सरम ने डिस्कस कर भी लिया था 12 पॉइंट प्रोग्राम जो इसमें निकल के आया है आशयान इंडिया समिट में उसकी भी हम लोगोंने बात करी थी ठीक है तो अगर वो कोर्शन याद होगा तो इसको बहुत स्मूथली आप कर सकते हो तो आशयान इं अम्यां के बात हमने कर दीटि ऐस्टेमिट में देख लेते हैं क्या बात करी आट कि इस समीट में मोदी जी ने काय कि जो इस्टेया है उसके अमारा पूरा सपॉर्ण है हुआ को में को एक में क Erfahr effect की ब्रृब्व में यह एक नुएब्स पर तर्ण arrival च upset और उस्ट्रेलिये यह चार कंट्रीज का ग्ρούप है इसे कहते हैं क्वाड ग्रूफ यह ग्रूप बेसिकली बनाया गया है कि इस इसमें चाइना की काउंटर करने के लिए एक ब्रूट करता है चीक है और आजध्यान घंच कहलेंगे और बाकी देश एक्सेस नीं कर सकती है यह पूरा सी हमारा है् तो यह सारा तुम्हारा तो हम क्या करेंगे हमारा सी होने का पाइदा क्या हुआ तो चाइना अपनी पूरे एरिया में डॉमिनिस बनाना चाहता है तो यह जो आपका यह इस्ट एशिया वाली कंट्री यह बहुत ज्यादा परेशान रहती है इस वजए से तो भारत ने इसकाय और CDRI एक कोईलेशन बनाया गया है डिजास्टर रेजिलेट इंफ्रस्ट्रक्चर के लिए मिशन लाइफ इसके बारे में कई बार बात कर चुके हैं वन संस वन वर्ड वन ग्रेड यह सारे जो हमारे इनिशियेटिव हैं जो भारत में खुद बनाए हैं तो इनको भी हाइल क्या गया कि आशियान दिखा गया है कि वह यह जो आप लोग है आप लोग भी इनिशियेटिस को जॉइन करके फाइदा उठा सकते हैं ठीक है बाकि तो वह इस से इसके बारे में पढ़ करते हैं उसके अलावा जैसे वन वर्ड वर्ड वन गृड इसकी वीडियो अप्लोड है तो इसको टाइप करके लिख देना नौत इस पेसी तो जो अमारे यूटीब चैनल पे जो वीडियो बनी है रिगार्डिंग इस टॉपिक वो भी आपको वहां पर मिल जाएगी ठीक है तो यह टॉपिक आप औरेडी हमने कवर कर रखें तो अगर आपको डिटेल भी इसक वीडियो को जरूर राइप पर करें ठीक है सर शली तो इसके आगे बढ़ते हैं हाँ तो इस एश्या समिट के अगर हम शुरुआत देखें तो यह 2005 से स्टार्ट हुआ था ठीक है यह आश्यान कंट्री का इनिशेटिव था यह सबसे पहले जो इसका आइडिया को प्रुब अगर आज के टाइम अगर आप देखो इस एश्या समिट में कितने मेंबर से 18 मेंबर से जिसमें से दस्तों सर आश्यान कंट्री आश्यान कंट्री पॉन है वह लास्त आइम पड़ लएते तो मैंने आप से का था कि अगली बार में आश्यान का मैप लेके आ जाओंगा उसक यह आपका मलेशिया है और यह चोटा सा कंट्री ब्रूनी है और यह चोटा सा कंट्री सिंगापूर है और यह जो ब्लू में है यह पूरा इंडोनेशिया है और यह फिलिप्पीन से तो यह कंट्री कौन है आपका इस यह आश्यान कंट्री के मेंबर है कितने होगे वान इसके अलाबा आठ कंट्रीज और आते हैं एंडिया है ये यह आपके आठ अधर कंट्रीज जो इसमें included आपका है कि में लिया जपाइन इनुज्यक कॉरिया लाइन ले टो और बचे दो कौन South Korea और न्यूजिलेंड ठीक है बचे दो कौन South Korea न्यूजिलेंड तो East Asia Summit में 18 मेंबर हैं जिसमें से 10 तो आशियान हैं आशियान के अलावा बाकी के 8 कौन हैं जिसमें से 4 हैं आपका Quad Countries दो हैं आपका यह रशिया चाइना और बाकी दो कौन हैं न्यूजिलेंड और South Korea तो यह मिला के टूटल 18 कंट्रीज का यह आपका ग्रोपिंग है मतलब कि उसको ओष्यन का चाहें यह त्यांन वाले सीक्ष त्षी आपका यह झालेंड लाॉपर उपर इसको चाइना बिल जाता είναι तो यह आपको पूरा एक्सेस नहीं कि जिआ तो इसको नहीं आपर है क्लिया रहता है कि कि सेप्टेंबर नवंबर अभी तो सब्सक्राइब ना इस बनता जाएगा पीडियेफ मिलता जाएगा इवन सब्सक्राइब सेप्टेंबर में जितने कोश्चन मैंने प्रिपेर कर लिये हैं वह उप्लूटिट भी इस अप्र जाकर उनको मतलब पीडियेफ देख सकते हो पीडियेफ नहीं मिल रहा है तो मेरे को वाट्सप कर देना वैसे तो यह जो वीडियो की डिस्क्रिक्शन है उस वहां पर पीडि कि यहां तक कोई डाउट है तो बताएं कि लिए रहे तो कि में थांसर कि लिए रहे तो कि में थांसर कि अ पिर आगे पर देंजान अगले कोशन के तरह कोश्चन नम्बर 18. वो थे विए प्रेस्टिजियस 8th Dr. M.S.Waminathan Award for his contributions in the field of agriculture during the period 2021-2022. वो थे प्रेस्टिजियस 8th Dr. M.S.Waminathan Award for his contributions in the field of agriculture during the period 2021-2022. वो थे प्रेस्टियस 8th Dr. M.S.Waminathan Award for his contributions in the field of agriculture during the period 2021-2022. वो थे प्रेस्टियस 8th Dr. M.S.Waminathan Award for his contributions in the field of agriculture during the period 2021-2022. वो थे प्रेस्टियस 8th Dr. M.S.Waminathan Award किसको मिला है? टू रिकाजनाईज दाइस लाइफटां कॉन्टियस अब आप एमिन परसंस who have made great impacts and outstanding contribution to agricultural research and development and to the overall poor security and sustainability of agriculture with special reference to India. तो आप जानते होंगे नहीं जानते तो बता दें इंडिया में जो एग्रिकल्ट्रल रेवल्यूशन आया था इंडिया कर पाता है तो वह सब और वन वन मैं अगर उसके लिए कोई कोई responsible है जिसका आप नाम लेना चाहो तो तो आने वाले टाइम में हमने का वार्ड बना दिया में स्वामिनाथन अवार्ड 2004 में तो अगर कोई पर्सन अग्रिकल्चर फिल्ड में अच्छा काम करता है तो उसको हमें में स्वामिनाथन अवार्ड देते हैं यह बाइनियल अव अगरेकल्च्र रिसर्च एंप्लॉई अस्वार्ड आपको यह और अच्छा के बारे में अगर एक याद रखने हूं तो यह याद रखता हूं इंडिया का फादर ऑफ ग्रीन रेवलूशन का दा वर्ड में नौर्मन बॉर्डो का नाम चलता है और इंडिया में ग्रीन का फादर सरकी से कहते हैं इंडिया में सरम ग्रीन रेवल्यूशन का फादर कहते हैं यह कूशन आपके जीके में रेंडमली उठके कई बार आ जाता है तो यह नाम अगर आपको पता है पहले नहीं पता है तो इसको धियान रखेगा वेरी इसीलिए मैं कहता हूं करेंट अफ्यर्स क्लास आपका मैंने इस तरह से डिजाइन कर रखा है कि आपके जो भी रेंडमल है तो सर क्या है मतलब करेंट अफेर्स उसे फितना है कि यह वार्ड किसे मिला पीवी सकते ना रहा है तो मिला बात यहीं पर खतम हो गई लेकिन उसके बाद भी मैं एक्स्ट्रा टिटियंस इसलिए आइड कर रहा हूं ताकि जो आपके एक्स्ट्रा कोश्टन से जीके में जो रेंडमली कहीं से भी उठके आ जाते हैं आप उन्हें कवर कर ठीक है यह परपज है क्योंकि जब भी हम जीके का नाम सुनते हैं तो एक शाब्द दिमांग में आता रहे जीके तो बहुत वास्त है कुछ भी पूछ लेता है तो इसी वास्तने से लड़ने के लिए यह ज एक्स्ट्र रेंडम पैक्ट से करें उनको आप तक पहुंचाया जा सकते हैं ताकि ज्यादा से दादा आप जीके में काम कर पाओ ज्यादा से दादा आपकी अवेर्नेस डेवलब रूप पाए और एक्जामिनर जो आपका है उसका परपस भी है यह वह आपकी अवेर्नेस है जीके में अगर सही बताया है ना वह जन्र 앞에 चाता है चीज़ों को लिए कर बथन चाता है वह बिलकुल नहीं चाता है तो current affairs पे ज़रूर से ज़रूर हैं चीक है पांस सब्जेक्ट आपके हैं वो तो हैं उसके साथ सथ current affairs भी आपको बहुती important portion लिए करता है चीक है चले next question पे आते हैं सर question no.19 मालभीय mission teachers training program is an initiative by which of the following organizations मालभीय mission teachers training program is an initiative by which of the following organizations University Grants Commission National Council for Teacher Education Digital India a council of scientific and industrialism बाद कता है मालभीय mission teacher training program is an initiative by which of the following organizations कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मालभीय mission प्रीचर्स प्रीनिंग प्रोग्राम इन इनिशेटिफ बाइब विच अब फॉलाइंग और्गनाइजेशन यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमिशन एंसी टीडिटल इंडिया यसी साइर काउंसिल अफ साइंटिफिक इंडिस्ट्री इस बताएं तो मालवी मिशन सरापका है य इसका परपस क्या है एक ट्रेनिंग प्रोग्राम बनाना है सर टीचर्स के लिए जो हायर एजुगेशन इंस्टिटूशन से उनमें टीचर्स की भी ट्रेनिंग साथी साथ होती रहनी चाहिए क्योंकि आज के टाइम में इंडिया में सबसे बड़ा अगर मैं आपको बताऊ खास तोर से इंजीनिरिंग कॉलेजिस में टेक्नोलोजी बहुत एडवांस होते हैं ठीक है लेकिन अगर आप इंजीनिरिंग कॉलेजिस के प्रोफेसर को देखोगे वह अभी अभी सर वही कन्वेंशनल टेक्नीक्स जो अपने टाइम में पढ़के आयते वह अभी वही देखने को नहीं मिल रहे हैं अगर आप कंपेर करो इतना टॉप इंजीनिरिंग कॉलेज क्यों माना जाता है क्योंकि अगर आप आप को देखोगे तो वह लोग आपका इंडस्ट्री ओरेंटेट कोर्स चला रहे हैं उनके पैकेजी इसलिए अच्छे रगते हैं क्योंकि उ वो फुद पढ़के आयते हैं वही आज भी बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो इससे क्या है इससे यह पता चला है कि टीचर्स को भी सब ट्रेनिंग के जरूब आता है जैसे जैसे टाहीं बदलता जाता है नईनी एडप्टेशन्स आती हैं नईनी थियोरी आती हैं नॉट बिल्कुल तूद अपडेटी चीज़े बच्चों तक पहुंचाई जा सके ठीके तभी तो जाके सरे एक अच्छी इंस्टिउशन डेवलप्मेंट होगा तो इसी लिए जरूरत है टीचर्स को भी ट्रेन करने की तो यह प्रोग्राइम मालभी विशन बनाया गया है इड़ एंशूर कंटीनियूस प्रोफेशनल डेवलपमेंट एंड हैं बिल्डिंग कैपेसिटी दो फिफ्टीन लैग टीचर्स अफाइर एड्यूकेशन इंस्टिट्यूट्स ठीक है थो 111 मालभी विशन सेंटर और दूसरी चीज़ यह कि प्रोफेसर बनना से नॉलिज एक्वा और प्रोफेसर में तो आपको स्टिलिवर करने का भी तरीका सीखना पड़ेगा क्यूंकि नॉलिज जूना इसको ठीच करना इसे डिफेंटी इसलिए कई का लिज़ित में देखो क्या इसे सप्रोफेशर सोते हैं को नौलिज बहुत होती है बट इसकी वज़े से सफर कहन क तो या तो फिर वो सब्जक्स का बेकार हो जाएगा या फिर इंट्रेस्स कर देगा अपना सब्जेक्ट में तो से स्टुडेंट लॉस होता है तो इसलिए जरूरी है कि अगर आप नॉलिज भी रखते हैं तो उसको डिलीवर करने की भी अपने काम करें कि किस तरह से बच्चों को यह चीज समझाई जा सके ताकि उनका भी इंट्रेस्ट तो यहीं सारी चीज़ों की वज़े से यह आपका मालवी मिशन बनाया गया मालविय थे कौन सब्सक्राइब इंडियन एजुकेशनिस्ट से प्रीडम फाइटर थे एक मॉट्रेर सी चुके थे 1931 में राउंटेबल कॉन्फरेंस भी अटेंट करी थी हिंदू महासबा भी उन्होंने क्रिएट करी थी 1906 में ठीक है और बहु जो अगर आप देखोगे बनारस हिंदू यूनिबरसेटी उसके यह पाउंडर भी है ठीक है वाइस चांसलर भी रह चुके है उसके जामुषन मंओलीर शखु नाटे क्या है कौनत की इंडियन गोर्म्हारमन इस है डिक तार्ट्व गाएंस ब् confess in भी लेघर मच्ध देख्यों फोनपनियरयो PHP कि क्या आओ करेंट सर्ड़ेंस हाजी सर कोस्टेन नमबर 20 क्या होगा करेक्टर देखो नहीं भी लग रहा तु तुक्का लगा दू सर जो भी लग रहा जो भी आंसर लग रहा भू लगा दू सर करेक्टर लगा जो भी लग तुक्षांड़ भी आंसर वाज़ रहा खुछ रहा जा है ड़ लगा हुआ है झाल झाल प्रकाइब स्काराड तर स्काराड पुट्थ एफ इंद इंद गुट्टी अप्रुट्ट एफ ड्रेस्ट पर टूफविड्यवत्व पेडि daí इंडियुवियु थो हैं तो य्ट चो आपका इस मिंगाइडलाइंस जॉर्ट है य्तihen किसके ऑलिब्लॉप्मझेंट ऑप टेकनिकल टेक्स्टाइल में एको शसबाइट इनिडिया यह त Запाट गरेट यह आपको कीनिकव टेक्स्टाइल के स्टार्टप के लिए बनाए दिए ये भारा सरकार इस्टिएल आईए ताकि टैकनीकल टेक्सटाइल की फील्ड में इंडिया में sortie हो सके अब सब सबाइब घ्र मार्केट में पहन के निकल आपको कोई कहेंगा नहीं कोई ने करेगा कि ठीक एई आपने कोई बेस्ट पया पैन लिया लेकिन मान दो आप अगर रील कोट पेनके बाहर नहीं है तो लोग क्या कहेंगे अरे भाव बारिश हो रही है क्या थे एक होता फायर तूट है ठीक है एक होता फाइर तूट वह कि पहना जाता है जब आप जो पॉएर मैं होते हैं जो आग उज़ाने जाते हैं वह जो क्लोग एसे होते हैं they are categorically developed for a purpose एसे गपड़े ऐसे टेक्स टाइल जो कि एक परपस के लिए बनाये गए हो उनको हम क्या कहते है चैक्निकल टेक्स टाइल जैसे रेन कोट है किसे के लिए बनाया गया रेन से डाइपर है उनका एक परपस है कोई खुशी-खुशी में तो सरबचों के फैशन के नाम पे डाइपर या सैनिट्री नैपकिन तो नहीं पहनाता है ना जरूरत है वो उनका एक परपस है तो ऐसे कपड़े जिनका एक परपस होता है जैसे और एक्जामपल अगर लेना है तो आपका conveyor belt, vehicle seat belt ले लो टीक है तो ये ऐसे टैसिसटायल है जो किसी purpose के लिए पहने जाते हैं जिनको एक किसी purpose के लिए यूज़ के जाए तो इस तरह के जो टैस्टायल है उनको हम क्रेते हैं Technical textile They are functional fabrics with multiple applications with across multiple industry including automotive civil engineering construction agriculture health, industrial safety, personal protection, ऑर है बार ठेखनिकल टेकस्टाइल सेग्मेंट हैं यह आपर मेंशन कर दिया इसको याद रखनी की जरूरत नहीं है जस्त एक बखर रीडाउट कर लेना तक यह याद रखनी की जरूरत नहीं है ठीक है तो यह तुट यह बात कि लिए है कि नहीं है सर हाँ ही सर इस दैट क्लियर और नॉट कोई डाउट हो तो बताईए यह इसमें कोई डाउट पो दिया है क्लियर है तो गिब में यह थांस प्रफिट्रयान 3 के बाद इसरो प्रेड नुड राया अगला लुट्बनर बिशन अगला विजने पांस इसा इसा रहाई प्रेड गपूश्ट इस देड़ी भूख लिए यह थांस। चंद्रियार 3 के बाद इस रो प्लाइंड कर रहा है अगला लूनर मिशन लूप एक्स तो यह किसके साथ कुलाबरेशन में प्लाइंड कर रहे सकते पूश्टिन नमर्ट 21 का आंसर बताई क्या लगता है क्या हूँ चंद्रिया प्ररी अस्नेल dh affordable छोषChat अहाँ लूनर्मी डूप चेस प्रेस वे सिर्प त्राइंड को थे वीड्यार has यहां लूपेक्स हम किसके साथ मिलके बना रहे हैं जैकसा के साथ मिलके बगा इसको 2025 का टारगेट यह इस रो और जैकसा का एक कुलाबरेटिव वैंचर है इसमें क्या किया जाएगा एक रोबर और यूज़ किया जाएगा ठीक है अब यही आज आने वाले टाइम कट फैशन है कि मून पर हम क्या भेज रहे हैं एक रोवर और लेंडर देज़ें मतलब वही जैसे विक्रम भेजा एक रोवर वो एक लेंडर और उसके अंदर एक गाड़ी थी प्रज्ञान नाम की ठीक है ऐसा ही सिस्टम आपका दोनो कंट्रीज मिलके भेजेंगे परपस यह है कि सर मून पर बेस स्टैबलिश करने का यानि हम यह चाहरें कि कई न कई से वहां पर पानी मिल जाए इस तरह का सिस्टम बन जाए कि हम वहां पर फुद एनर्जी डेवलप करना इसलिए दरूर यह मालो कल हमें मून पर कॉलोनी ब इस वह यूज करेंगे तो कुछ ना कुछ बिजली जैसे हम अपने अर्ट पर यूज करते हैं तो कुछ एनर्जी हमें वहां पर चाहिए होगी उनको सस्टेन कराने के लिए अब इतना तो पॉसिबल नहीं है कि सारी एनर्जी हम आर्ट से ट्रांस्पोर्ट करके वहां तक ले जाएं क्योंकि इतना खर्चा हो जाएगा इतना कोई बर्दाश्ट नहीं कर पाएगा तो यह डून ले जा रहे हैं किस तरह से मून पर खुद एनर्जी डेवलफ हो पाएं ताकि वहां पर हम एक अपना बेस बना पाएं एक बार बेस बन गया तो वहां पर बहुत जाके क्या करना है सिर्फो सिर्फ का काम करना है इस रोज जाक्सा कहीं मैटेरियल नहीं ले जाएगा नासा और यूरोपेन स्पेस एजेंसी के भी कुछ इंस्ट्रूमेंट है वह भी यह वहां पर लेके जाएगा तो एवेलेबिलिटी ओवाटर आइस को ढूंडेगा और स स्वेश तसे करना से यह मतन सेख्ळार स काशली तक्राइब दमक्लानेंट है और नहीं में अधने के चलसफा यह भी באplay जिप्टिंग चामिंशिजिज़ इ embargoajingu sudarी सोरिया चेन प्रवार निए चामिन इजे ग साथ झाले चंपिंशिजिज़ रिए टुन्षंछिज़ प्राविष्टोर असाथर ऑनिडती अंचिजिजिज़ ऑनली कर्वेंटीज औरफ टोर आप टेस्टि जेफिर आर्पडिम इजिया इंडिया यक्ट इसका पर ब्लिए का मैप यहाँ पर मैंने प्रेंप CARE कि दो रिलीजियस शहर हैं यहां पर मक्का एंड मदिना कि कैपिटल इस रियाद एक डैजर्ट का दो डैजर्ट है ठीकि दो डैजर्ट याद रखना साउदियरे में रूबल खली अनपूद यह ध्यान रखना एपीपीएसी पूछ सकता है एपीपीएसी ने एक्जाम में यह दो डैजर्ट कहां पर हैं साउदी रेविया में और साउदी रेविया की लूकेशन इतनी स्ट्राटीजिक है इधर साइड आपको रैड सी दिखेगा ठीक है यह आपका वही पिछली क्लास में मैंने सुइस कैनाल पढ़ाई थी तो यह गल्पों का काबा है इधर से यह लुआ पर्लिंग कंट्रीज देख सकते हैं यह यह चूटा सा कंट्री कुवेत है और यह एक मिरीट है कंट्री इस तो यह चूट्य चूटी कंट्री नियरवाई साउदी अरेविया आपको देखने को मिले हैं सो अगर आप इसमें इनकी civilization देखो Saudi Arabia में generally जो लोग है इसके इस coast पर रहते हैं इस coast पर आपको देखने को मिलेगा या फिर आपको आप इस coast पर लोग देखने को मिलेगा ठीक है ये दो आपका intersection है जहां पर आपको आबादी वहाँ देखने को मिलेगी बाकि इसके लाबा बाकि ये area और ये area ये तो सर पूरा आपका desert है शीक है तो line formation में आपको वहाँ पर civilization देखने को मिलेगी शीक है सर सही तुक्य लग गए शलिए बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी हाँ पिंग कीजी ठीक है चलिए तो आज सर फिर यहींदा करते हैं इसके आगे के questions हम लोग अगली class में discuss करेंगे ठीक है तो lecture अच्छा लगा हो तो like कर देंगे colleagues के साथ share कर देंगे आगे के questions we will discuss in the next class अगर PDF नहीं मिल रही हो तो PDF की link वैसे तो description में है पीडियो के नहीं मिल रहेगा फिर भी मेरे को WhatsApp कर देना 990-78464 और दा PDF ठीक है PDF भी मिल जाएगे ठीक है सर चलिए फिर मिलते हैं अगली class में तिल देंग गॉडबाइग आव नाइस चेर